आप लोगों को किक के स्ट्नों क्लाश में स्वागत है इस चैनल को सब्सक्राब रहा कर न भूलें आज परते लेकर संख्या 32 लिखाएंगे सव किस्पीड में लिखाएंगे पेंसिल कॉपी लेकर त्यार हो जाएंगे रेडी लास्ट रेडी अस्टार्ट सिरी मान मैं आपको बताऊंगा कि खेती में सुधहार के बारे में हमारे कुछ लोगों का क्या विचार है हमने विभिन दिश्टी कोनों से अलग-अलग विचार किया है विशेश रूप से सबसे उच्छी सीमा बांधने तथा सहकार के पराशन पर किन्तु हम अनुभव करने लग गए हैं कि द गर हमारे देश में बड़े-बड़े फार में होते तो यह कलपना की जा सकती है भले ही आप इससे सहमत नहों कि उनका कारिशन चालन दस्ता से होता और उत्पादन भी बहुत बार सकता और साथ ही साथ आधोनिक तौर तरीकों का विश्तार हो सकता भारत की मुल समस्या यह की जहां जोत की भूमी सोटी है और टुकरों में बटी है सधारन तौर पर मैं कहूं की यह एक दो या तिन एकड़ है इतनी सोटी जोत की भूमियों से हमारे किसान केवल अपना काम भर चला सकते हैं लेकिन अधोनिक तौर तरीकों को अपनाने में बहुत काम परगती करेंगे अब सब से उची सीमा बांध देने से ऐसा भी हो सकता है कि कुछ एक जो बरे फार्म हैं उनमें कांट साट हो जो की परियोजन भी है अगर आप चाहते हैं कि परगती हो और अधोनिक तौर तरीकों का परचलन हो तब तो ये जो अनगीनत सोटे सोटे फार्म हैं इनको सहकारी धांग से चलाना है जिससे की ओवे आधोनिक उपायों का लाभ उठा सकें पैरा चेंज सहकारी धांग से कार्ज करने से मेरा मतलब है विविध प्रकार से सहयोग देना हम सोचते हैं कि पहला कदम सहकार होना चाहिए और इनके अलाबा अनकई प्रकार से भी सहायता की जा सकती है जैसे बस्तूओं को खरिदना और वेचना बीज खाद तथा इसी प्रकार की बस्तूओं को दिलाना दूसरा कदम है धीरे धीरे बीच वाले आदमी को हटा देना फिर दूसरी इस्थिती आती हैं जिसको मिल जुलकर खेती करना कहते हैं यदपी उसमें भूमी पर अधिकार बना रहता है इस प्रकार का हमारा दृष्टी कोन है जिससे अधिक से अधिक सीमा की समस्या को सहकारों से अधिक से अधिक जोड़ा जा सके नहीं तो उत्पादन गिर जाने का भय है यह एक जटिल समस्या है जिस पर मनन हो रहा है सहकार से मेरा मतलब एक गाउं के सहकार से है और जादा से जादा दो तीन गाउं का सहकार भी हो सकता है यदि उवे निकर से संबंधित हैं लेकिन हमारी सरकार इनकी भरपूर सहायता करेगी झाल